यदि आप pregnant हैं लेकिन आप confirm भी नहीं हो पा रही कि मैं pregnant हूँ कि नहीं हूँ, intercourse के कितने दिन बाद आपको pregnancy test करना चाहिए, pregnancy card से घर पर pregnancy test kaise kare, यदि आप pregnancy card से confirm नहीं हैं तो आप इसके अलावा कौन-कौन से test karana chahiye, ये सवाल अक्सर महिलाओं के दिमाग में उठते रहते हैं। इन्हीं सवालों की पूर्ति करने के लिए आज हम इस video में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रकाश शाक्य और आप देख रहे हैं डॉक्टर smart health care. यदि आपको रेगुलर साइकिल्स आते रहते हैं, ये रेगुलर साइकिल्स आना अचानक बंद हो जाते हैं या आपका period मिस हो जाता है तो ये pregnancy होने का सबसे बड़ा लक्षण माना जाता है। यदि आपको vomiting की इच्छा होती है, jee machlana की इच्छा होती है, vomiting हो जाती है या खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, सुबह के समय बहुत ज़्यादा vomiting की इच्छा होती है, यदि आपको ब्रेस्ट में टेंडरनेस आ जाती है तो ये भी एक pregnancy का बहुत बड़ा लक्षण माना जाता है। Pregnancy में ये सारी चीज़ें दिखाई देती हैं, ये सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। इसके अलावा भी कई और लक्षण भी नज़र आ सकते हैं। यदि आप चाहें तो आ, मैंने पहले pregnancy के ऊपर पूरा video बना रखा है, चाहें तो आप आई बटन में जाकर वहां पर देख सकते हैं। ये जो लक्षण होते हैं ये पूरे सारे कॉमन लक्षण होते हैं। इसके अलावा भी आप कई लक्षण भी नज़र आ सकते हैं। आप
ये देखिए, मेरे हाथ में pregnancy card का पैकेट है। इस पैकेट को खोलेंगे और आपको बताएंगे किस तरह से pregnancy test करना है। ये पैकेट को मैं फाड़ लेता हूँ। ये मैंने पैकेट को फाड़ लिया है और pregnancy card को बाहर निकाल लिया है। ये मैं बताऊंगा आपको किस तरह से आपको pregnancy test करना है। ये इसमें ड्रॉपर है, इस ड्रॉपर से यूरिन ले लेते हैं। ये मैंने यूरिन ले ली है और इसकी मैं केवल तीन ड्रॉप डालूंगा, दो से तीन ड्रॉप, दो तीन ड्रॉप में ही इसका रिजल्ट आ जाएगा। ये देखिए, एक, दो और ये तीन, ये मैंने तीन ड्रॉप डाल दिए हैं इसमें और ये देखिए रिजल्ट आना चालू हो गया है। बस कुछ ही सेकंडों में इसका रिजल्ट आपके सामने दिखने लगेगा। और इसमें देखते हैं ये पॉजिटिव है कि निगेटिव। मैं आपको बताऊंगा, ये इसमें एक लाइन आएगी तो ये निगेटिव है और यदि इसमें दो लाइन आती हैं तो ये इसका रिजल्ट पॉजिटिव होगा। ये देखिए, बस कुछ ही सेकंडों में बस रिजल्ट आने वाला है। ये देखिए इसका रिजल्ट आ गया है, इसमें दो लाइन है, मतलब ये कार्ड पॉजिटिव है।
सबसे अहम सवाल महिलाओं के दिमाग में ये आता है कि intercourse के कितने दिन बाद pregnancy test करें, तो आपको intercourse के कम से कम 10 दिन बाद pregnancy test करना चाहिए। लेकिन सबसे ज़्यादा कमेंट्स मुझे ये देखने में मिलते हैं video में कि सर pregnancy card test तो किया लेकिन एक लाइन तो ठीक नज़र आ रही है, लेकिन एक जो लाइन सेकंड जो दूसरी लाइन है वो भद्दी नज़र आ रही है, कम दिखाई दे रही है, ठीक तरह से दिखाई नहीं दे रहा है, दे रही है। तो इस तरह के सवाल महिलाओं के दिमाग में आते रहते हैं, ये कमेंट्स मुझे देखने को ज़्यादा मिलते हैं। तो इसका भी मैं सॉल्यूशन आपको कर दे रहा हूँ। यदि आपको इस pregnancy urine pregnancy card से confirm नहीं है तो आप इसके अलावा एक beta HCG test होता है जो ब्लड द्वारा होता है, उस वो टेस्ट जाके आप करवा सकती हैं। एचसीजी यानी human chorionic gonadotropin, ये एक हार्मोनल टेस्ट होता है। ये जो हार्मोन होता है ये केवल pregnant महिलाओं में ही बनता है। ये ब्लड टेस्ट से आप confirm हो सकती हैं कि आप pregnant हैं कि नहीं। यदि ये पॉजिटिव है तो आप pregnant हैं। कुछ महिलाएं जो होती हैं वो pregnancy card से confirm नहीं हो पाती हैं, तो ये टेस्ट से आप confirm हो सकती हैं कि आप पॉजिटिव है, मतलब pregnancy positive है या निगेटिव है। सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है sonography. तो sonography में बिल्कुल 100% श्योर हो जाते हैं, डायग्नोसिस हो जाता है 100% कि ये pregnancy positive है, नेगेटिव है, कितने दिन की pregnancy है, एक है या दो है, ये सारी चीज़ें बिल्कुल दिमाग से क्लियर हो जाती हैं। तो यदि आपको किसी भी टेस्ट में, चाहे कि आप एचसीजी में पॉजिटिव हो या फिर pregnancy card में पॉजिटिव हो या फिर USG में sonography में पॉजिटिव हो, तो आप किसी gycnologist doctor को दिखाएं, जो महिलाओं की जो डॉक्टर होती हैं उनको दिखाएं, ताकि आपको सही ट्रीटमेंट एवं सही सुझाव मिल सके। आपका दिन मंगलमय हो, आप सदा खुश रहें, सदा स्वस्थ रहें। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को लाइक कर लीजिए, और यदि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से संबंधित वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें।